नमस्कार, Equality news prime time bulletin में मैं शैला आप सभी का स्वागत करती हूँ। देखते हैं आज की प्रमुख खबरें। राज्यसभा की बची हुई सीटों पर आज वोटिंग हुई। इसमें हरियाणा, राजस्थान, महाराष्ट्र और कर्नाटक शामिल है। वोटिंग की शुरुआत के साथ ही हलचल तेज दिखी। राजस्थान में बीजेपी विधायक का वोट खारिज हो गया, वहीं कर्नाटक में क्रॉस वोटिंग हुई। साथ ही बीजेपी ने आरोप लगाया कि वोटिंग के गिनती के समय कुछ गड़बड़ियां दिखाई दी है। पैगंबर टिप्पणी विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है। आज जुमे की नमाज के बाद कई राज्यों में विरोध प्रदर्शन देखने को मिला। उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और दिल्ली में भारी भीड़ ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। वहीं इसकी आंच पंजाब तक भी पहुंची। समुदाय विशेष की मांग है कि nupur sharma और नवीन जिंदल के खिलाफ तत्काल कार्रवाई की जाए।
राजधानी दिल्ली की जामा मस्जिद के बाहर नमाजियों ने विरोध प्रदर्शन किया। इस विरोध प्रदर्शन के दौरान उन्होंने जमकर नारेबाजी की। प्रदर्शनकारियों की मांग है कि पैगंबर के खिलाफ टिप्पणी करने वाली पूर्व बीजेपी प्रवक्ता nupur sharma और बीजेपी से निष्कासित नवीन जिंदल के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश के प्रयागराज, सहारनपुर समेत कई जिलों में नमाजियों ने जुमे की नमाज के बाद प्रदर्शन किया। देवबंद में पुलिस ने कई लोगों को हिरासत में भी लिया। जुमे की नमाज को देखते हुए यूपी सरकार ने संवेदनशील जिलों में धारा 144 भी लागू की थी। इसके बाद भी कई जगह पर विरोध प्रदर्शन हुआ। इसके साथ ही बंगाल में भी पैगंबर मोहम्मद के मामले को लेकर प्रदर्शन हुआ। कोलकाता में बड़ी संख्या में अल्पसंख्यकों ने विरोध प्रदर्शन किया। बता दें कि रविवार को nupur sharma और नवीन जिंदल के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उन्हें भाजपा प्रवक्ता के पद से हटा दिया गया और पार्टी से बर्खास्त कर दिया गया। दोनों नेताओं ने पैगंबर मोहम्मद के बारे में आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। उनकी टिप्पणी के बाद कई इस्लामिक देशों ने आपत्ति दर्ज कराई थी। वहीं अलकायदा ने भारत के कई राज्यों में आत्मघाती हमलों की भी धमकी दी थी। हालांकि भारतीय जनता पार्टी के कड़े एक्शन के बाद nupur sharma ने अपनी टिप्पणियों के लिए माफी मांगी है।
पैगंबर मोहम्मद पर विवादित टिप्पणी के मामले में आतंकवादी संगठन अलकायदा को धमकी देने के लिए असदुद्दीन ओवैसी ने फटकार लगाई है। इस मामले पर ओवैसी ने कहा है कि पैगंबर का नाम ऊंचा है और इसकी रक्षा के लिए अलकायदा जैसे आतंकी संगठन की जरूरत नहीं है।
जानकारी हो कि बीजेपी नेता nupur sharma ने एक टीवी चैनल से डिबेट में पैगंबर मोहम्मद पर विवादित टिप्पणी कर दी थी, जिसके बाद अलकायदा ने देश में धमाके करने की धमकी दी थी। इसके साथ ही ओवैसी ने बीजेपी की भोपाल से सांसद प्रज्ञा ठाकुर पर भी कटाक्ष करते हुए कहा कि हिंदुत्ववादियों को पता होना चाहिए कि इस्लाम आतंकवाद को खारिज करता है। उन्होंने ट्वीट किया कि भारतीय मुसलमानों ने लगातार कट्टरपंथ को खारिज किया है और कभी भी यूपीए के आरोपी को सांसद नहीं चुना है।
दिल्ली में सत्तासीन आम आदमी पार्टी सरकार ने असंगठित क्षेत्र के कामगारों जैसे मोची, धोबी, लोहार, प्लम्बर सहित अन्य असंगठित क्षेत्रों से जुड़े लोगों को स्किल ट्रेनिंग देने का फैसला किया है। इसके तहत Delhi skill and entrepreneurship university खास ट्रेनिंग प्रोग्राम की शुरुआत करेगी।
इस कार्य का उद्देश्य असंगठित क्षेत्र से जुड़े लोगों के कौशल को बेहतर बनाना है ताकि उनकी आय में वृद्धि हो तथा उन्हें टारगेट समूहों के साथ भी जोड़ा जा सके। दिल्ली सरकार की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार रोजगार परख इस कार्यक्रम के तहत पहले विभिन्न स्रोतों जैसे निर्माण बोर्ड, डाटाबेस, एसोसिएशन और जिला मजिस्ट्रेट कार्यालय के माध्यम से इन कामगारों की पहचान की जाएगी और इन्हें डीएसईयू के माध्यम से सर्टिफिकेट ट्रेनिंग कोर्स करवाया जाएगा। इसके साथ ही सभी कामगारों को उनके काम से संबंधित टूल किट, वर्दी भी दी जाएगी। साथ ही एक पोर्टल भी तैयार किया जाएगा जिस पर सभी कामगारों की जानकारी होगी और दिल्ली के नागरिक इस पोर्टल के जरिए कुशल कामगारों से उनकी सेवाएं ले पाएंगे।
आजमगढ़ लोकसभा चुनाव 2022 के लिए बीएसपी ने अपने 40 स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी थी। इस लिस्ट में बीएसपी सुप्रीमो मायावती से लेकर यूपी बीएसपी के एकमात्र विधायक उमाशंकर सिंह का भी नाम शामिल था। लेकिन हैरानी की बात यह है कि बीएसपी के इस लिस्ट में सतीश चंद्र मिश्रा का नाम शामिल नहीं था।
यूपी विधानसभा चुनाव 2022 में सतीश चंद्र मिश्रा ने तूफानी रैलियां की थी। इस लिहाज से उनका इस लिस्ट में नाम न होना बता रहा है कि या तो उनके लिए कुछ और योजना है या फिर उनके और हाईकमान के बीच सब कुछ ठीक-ठाक नहीं चल रहा है। यूपी में आजमगढ़ और रामपुर में लोकसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं, लेकिन बीएसपी केवल आजमगढ़ से ही चुनाव लड़ रही है। यहां से पार्टी ने गुड्डू जमाली को मैदान में उतारा है। बीएसपी ने रामपुर सीट पर चुनाव न लड़ने का ऐलान किया है। इस लिहाज से रामपुर सीट पर बीएसपी ने कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं किया है और इस तरह से आजम खान के गुट को वॉकओवर दे दिया है।
पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने शुक्रवार को घोषणा की कि निजी बस माफिया की मनमानी खत्म करने के लिए राज्य सरकार 15 जून से नई दिल्ली हवाई अड्डे के लिए अपनी सस्ती ओल्वो सेवा शुरू करेगी।
एक लाइव वीडियो संदेश में मान ने औपचारिक तौर से कहा कि इनका किराया निजी बसों के किराए से आधे से भी कम होगा। बसों की बुकिंग पंजाब रोडवेज, पनबस पेप्सू की वेबसाइट पर जाकर कराई जा सकती है। जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि वेबसाइट पर बसों की समय सारिणी की भी जानकारी दी गई है, जिससे कि राज्य की आम जनता को किसी भी तरीके की परेशानियों का सामना ना करना पड़े।
दिल्ली विश्वविद्यालय के चुनिंदा कॉलेजों में से एक सेंट स्टीफन ने एक फैसला लिया है, जिसके तहत सीयूईटी में पचासी प्रतिशत स्कोर करने के बाद एक साक्षात्कार लिया जाएगा। यदि छात्र उस इंटरव्यू में पास होता है तभी वह सेंट स्टीफन में दाखिला पा सकता है। हालांकि दिल्ली विश्वविद्यालय के एडमिनिस्ट्रेशन ने सेंट स्टीफन कॉलेज को ऐसा करने से रोकने का प्रयास भी किया, लेकिन फिर भी सेंट स्टीफन का एडमिनिस्ट्रेशन अलोकतांत्रिक तरह से अपनी मनमानी करने में लगा हुआ है।
इन प्रोटेस्ट कर रहे हैं जिसका आज चौथा दिन है। उसके पहले भी हम लगातार प्रोटेस्ट कर चुके हैं। यूनिवर्सिटी में जो एक्सक्लूजनरी पॉलिसीज़ हैं, जो डिस्पैरिटी को फर्दर करती हैं, उन पॉलिसीज़ के, उन प्रैक्टिसेस के खिलाफ। पहली तो ये कि स्टीफेंस कॉलेज जो यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी का ही एक कॉलेज है, यानी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर पब्लिक फंडेड सरकारी वित्त पोषित शिक्षा प्रणाली का हिस्सा है, वो बेशर्मी से पिछले कई सालों से एक अलग तरीके की दाखिला प्रक्रिया को आ, मतलब डिस्क्रिमिनेटरी एडमिशन पॉलिसी को लागू करता आया है कि वो 15% वेटेज इंटरव्यू के थ्रू जो स्टूडेंट्स का इंटरव्यू लिया जाता है एडमिशन के दौरान, उसमें 15% वेटेज इंटरव्यू के मार्क्स को दिया जाता है। अब यहाँ पे साफ तौर पर ये आ, बात पता चलती है हमें कि इससे केवल और केवल एक चीज़ हो रही है, जो स्टूडेंट्स डिप्राइव्ड सेक्शन से आ रहे हैं, सुनिश्चित किया जा रहा है कि किस तरीके से एक और फिल्टर लगाकर एडमिशन की प्रक्रिया में उन्हें बेदखल किया जा सके इस यूनिवर्सिटी, इस इन रेगुलर कॉलेजेस में एडमिशन ले पाने से। जब पूरी यूनिवर्सिटी में एक कॉमन एडमिशन प्रोसेस है तो क्या स्टीफेंस कॉलेज यूनिवर्सिटी के बाहर एग्जिस्ट करता है, डेमोक्रेसी के बाहर एग्जिस्ट करता है कि वो अपने ही अलग तरीके के क्राइटेरिया बढ़ाता जाएगा एलिजिबिलिटी के?
का जो डिसीजन है, पहली बात तो ये जो कॉमन एडमिशन पॉलिसी है इसके खिलाफ है। पूरी यूनिवर्सिटी में जब एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट लिया जा रहा है तो उसके अलग हटके स्टीफन अपना एलिटिज्म बरकरार करने के लिए जो डेढ़ सौ साल से ब्रिटिश राज के समय से जो ये एलिटिज्म चला आ रहा है कि ये स्टीफन जैसे कॉलेजेस हैं जो ब्यूरोक्रेट्स बना रहे हैं, ये सारे कॉलेजेस अपने इंटरव्यू पॉलिसी लाकर, ये पंद्रह प्रतिशत इंटरव्यू का जो पॉलिसी है इसको लाकर गरीब छात्रों को, सरकारी स्कूल के जो छात्र होंगे जो आ, उतने एक बैकग्राउंड चेक करेंगे कि किस तरह के छात्र हम लेना चाहते हैं, किस तरह के प्राइवेट स्कूल के वेल ऑफ प्रिविलेज स्टूडेंट्स को हम इन स्पेसेस में लाना चाहते हैं।
देखिए, जो सेंट स्टीफन जो एक निर्णय ले रहा है, हम मानते हैं कि वो आर्बिट्रेरी है और डिस्क्रिमिनेटरी है, क्योंकि वो कह रहा है कि हम कॉमन एंट्रेंस के बाद भी पंद्रह प्रतिशत जो वेटेज है वो इंटरव्यू को देंगे, ठीक है। यानी कि वो जो पंद्रह प्रतिशत के आधार पे जब एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जब लागू किया जा रहा है, जिसमें लगभग चालीस यूनिवर्सिटीज़ पार्टिसिपेट कर रही हैं ऑल ओवर इंडिया में, तो उसमें स्टीफन क्यों अलग से इस तरह का क्राइटेरिया बना रहा है, हमारे लिए पहला क्वेश्चन ये है। तो इसको जब हम समझते हैं तो उस तौर पे ये देखा जाता है कि इंटरव्यू में आ, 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 आप आ, यानी कि जो अपनी विशिष्टता है, ठीक है, उसको बचाए रखना चाहते हैं। यानी कि आप जो भी, पहली बात तो क्या वो स्टीफन ये मानता है कि सी यू ई टी का जो के माध्यम से जो छात्र छट के आएंगे वो एक गलत मतलब कि कोई बेहतर एंट्रेंस परीक्षाएं नहीं है या प्रतियोगिता परीक्षा जो ये है ये बेहतर नहीं है, इनके मानक बेहतर नहीं है, तो क्या वो उसको चैलेंज कर रहा है? तो हमें लग रहा है वो उसको चैलेंज करता हुआ दिख रहा है। दूसरा, वो बेसिकली अपने एलिटिज्म को बचाए रखना चाह रहा है।
प्राइम टाइम बुलेटिन में अभी के लिए बस इतना ही। खबरों की अधिक जानकारी के लिए आप बने रहिए Equality News के साथ। साथ ही अन्य खबरों के लिए आज ही Equality News के फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।